नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede और लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द डायरेक्ट हिट। राम मंदिर का काम हो गया, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो गई। उसके बावजूद भी उत्तर प्रदेश जो देश का सबसे बड़ा सूबा है, जहां से 80 लोकसभा सीटें आती है और लोग कहते हैं कि दिल्ली की सिंहासन की चाबी उत्तर प्रदेश में है, उस उत्तर प्रदेश में 80 में से 75 सीट का टारगेट लेके जो भाजपा चल रही है, शायद राम के नाम पे भी इतना भरोसा नहीं, इसलिए विभिन्न हथकंडे अपनाए जाते हैं, जैसे कि एक आरएलडी पार्टी जो समाजवादी के साथ गठबंधन कर चुकी थी, उसको वहां से तोड़ना, और बेचारे जयंत चौधरी समाजवादी को तो छोड़ चुके हैं, वहां से तो उस गठबंधन से बाहर निकले, लेकिन एनडीए गठबंधन में है कि नहीं है ये अभी तक उनको पता नहीं, लेकिन जितना काम करना था वो कर दिया। उसके बाद जैसा ही समाजवादी ने और कांग्रेस ने गठबंधन किया, सीबीआई की एंट्री हो गई। ये सारी बातें मैं इसलिए कह रहा हूं कि कहीं ना कहीं मोदी जी को खुद पे गारंटी नहीं रही कि ये सारी चीजें करनी पड़ती है। और फिर एक चाल और चली गई। इसी बीच में मायावती, बहन मायावती ने थोड़ा करवट लेने का प्रयास किया तो 2014 का सैंडस्टोन स्टोन का जो लफड़ा था, जो स्कैंडल था, जो घपला था, 2014 में जिसका एफआईआर हुई थी, 2024 में उसकी रेड होती है, 10 साल बाद। मायावती जी भी अलग हो गई, उनने कहा कि मैं अकेली लड़ूंगी। इसके बावजूद भी शायद बीजेपी को अपने नेताओं पे इतना विश्वास नहीं, या मोदी जी को अपने तमाम सिपा सलार पे इतना विश्वास नहीं, ना योगी जी पे और ना शायद Amit Shah पे। फिर उन्हें हैदराबाद से एक गोली लानी पड़ी, जिससे उनको लगता है कि बीजेपी की सेहत थोड़ी ठीक होगी। इस हैदराबादी गोली का नाम है Owasi. Owasi की अपनी एक पार्टी है और हिंदू पोलराइजेशन यदि करना है तो Owasi जैसे नेता यदि लगातार भाजपा को गाली बकते हैं, हिंदुओं को गाली बकते हैं, तो कहीं ना कहीं हिंदू पोलराइज हो जाता है। और ये काम एआईएमआईएम के asaduddinowaisi साहब बहुत अच्छी तरह से करते हैं। ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहाद उल मुसलमीन, ये पार्टी का पूरा नाम है, हैदराबाद की पार्टी है।
इनका मुसलमानों पे प्रभाव है, लेकिन एक निज़ाम वाले एरिया में जो हैदराबाद से शुरू होके महाराष्ट्र के नांदेड़ तक, औरंगाबाद, उस्मानाबाद, इन तमाम जिलों तक, अब औरंगाबाद का नाम संभाजीनगर हो गया, उस्मानाबाद का नाम धाराशिव हो गया, इस बेल्ट में Owasi के लोग मानते हैं क्योंकि वहाँ के मुसलमान अपने आप को निज़ाम से एसोसिएट करते हैं। लेकिन उत्तर भारत का मुसलमान Owasi को मानता नहीं। लेकिन फिर जब Owasi जो एक बहुत अच्छे वक्ता है, जब धारा प्रवाह बोलना शुरू कर देते हैं तो कुछ मुस्लिम मतदाताओं को लगता है कि हमारा मसीहा आ गया। और यही Owasi लगातार चुनाव लड़ते जा रहे हैं, सीटें उनकी आती नहीं। बिहार में कुछ सीटें मिली, वो स्वयंभू नेता थे कि जो किसी के भी टिकट पे जीत जाते, उन्हें Owasi ने टिकट दिया, वो जीत गए, बाद में पार्टी छोड़ दी। लेकिन Owasi हर चुनाव बड़ी शिद्दत से लड़ते हैं क्योंकि उनके चुनाव लड़ने से भाजपा को बहुत ज़्यादा फायदा होता है। तो वही Owasi साहब अब इस बार उत्तर प्रदेश में भी चुनाव लड़ेंगे और उन्होंने ऐलान किया कि उत्तर प्रदेश के जो खास करके जो मुस्लिम आबादी है उसको देखते हुए, यदि मैं आंकड़े में बताऊं तो उत्तर प्रदेश में उन्नीस दशमलव तीन प्रतिशत मुस्लिम मतदाता है, वो करीब करीब तीन करोड़ चौरासी लाख होता है। कुछ 21 सीट ऐसी है लोकसभा की जहां मुस्लिम मतदाता 30 प्रतिशत के आसपास है, बड़ा चंक है। सहारनपुर, मेरठ, कैराना, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, संभल, बुलंदशहर, अलीगढ़, गाजीपुर, घोसी, ये तमाम क्षेत्र है जहां मुस्लिम मतदाता निर्णायक साबित होता है। यदि मैं सीएसडीएस की रिपोर्ट देखूं पिछले चुनाव की, तो 2019 में कांग्रेस को 14 प्रतिशत मुसलमानों ने वोट दिया, बीजेपी को 8 प्रतिशत, समाजवादी और बीएसपी को तिहत्तर प्रतिशत वोट दिया। 2014 में कांग्रेस को ये वोट मत प्रतिशत मुसलमानों का 11 प्रतिशत था, बीजेपी को 10 प्रतिशत, बीएसपी को 18 और एसपी को अट्ठावन। समाजवादी और बीएसपी मिलके पचहत्तर तिहत्तर प्रतिशत वोट ले गए मुसलमानों का। और ये इम्पैक्ट कुछ इसी यही कारण था कि बीएसपी को भी कुछ लोकसभा में सीटें मिली। जब से बीएसपी अलग हो गई तो विधानसभा में भी सीट के लाले पड़ गए। अब Owasi जी ने क्या तय कर लिया, उन्होंने वर्तमान में ये तय कर लिया कि 7 सीटों पे वो चुनाव में लोग उतारेंगे, हो सकता है ज़्यादा सीटों पे भी उतारे। और ये खास कर सीटें समाजवादी पार्टी का गढ़ है। अखिलेश का आजमगढ़, शिवपाल का बदायूं, राम गोपाल के बेटे अक्षय जहां से लड़ते हैं वो फिरोजाबाद, अखिलेश की पत्नी डिम्पल जहाँ से लड़ती वो मैनपुरी, फिर संभल, मुरादाबाद, अमरोहा, मेरठ, ये वो लोकसभा क्षेत्र है जहाँ से वो लड़ते हैं। Owasi ने इंडिया गठबंधन की तरफ नाराजगी व्यक्त करते हुए कहा कि मैं उत्तर प्रदेश में पाँच सीट मांग रहा था और ये दे नहीं रहे थे। इंडिया गठबंधन का प्रॉब्लम यह है कि जैसे ही Owasi उनके साथ आ जाते हैं, हिंदू मुसलमान का पोलराइजेशन हो जाता है। जो हिंदू आज भी पिछड़ा, दलित और कुछ सवर्ण जो कांग्रेस और बाकी दलों से जुड़े हुए हैं, चाहे शिवसेना हो, एनसीपी हो, ये Owasi आने से छटकने का डर है, क्योंकि Owasi जब मुंह खोलते हैं तो उसमें हिंदू विरोध ज़्यादा और मुस्लिमों के प्रेम कम झलकता है। यही कारण है कि इंडिया गठबंधन भी उन्हें छूना नहीं चाहती। ऐसे में बीजेपी यदि उनको उतारती है तो बीजेपी को बड़ा खासा फायदा होता है, ये अपने को दिखाई देता है। और इसका एक उदाहरण मैं उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के नतीजों पे आपको ले चलता हूं। हाल ही में जो 2017 में जो विधानसभा, जो 2022 में विधानसभा हुए, उसमें पंचानवे सीट पे Owasi ने उम्मीदवार उतारे थे। सभी सीटों पे उनके उम्मीदवारों का डिपॉजिट जब्त हो गया। उन्हें मत प्रतिशत दो दशमलव शून्य एक इतना मिला। 2017 में उनकी स्थिति अच्छी थी, अड़तीस सीटें लड़ी, सैंतीस पे जमानत जब्त, एक पे जमानत बची, एक भी उम्मीदवार नहीं जीता, लेकिन मत प्रतिशत दो दशमलव छियालीस, ढाई प्रतिशत के आसपास था। लेकिन इतना कम मत प्रतिशत होते हुए भी, डिपॉजिट जब्त होते हुए भी खेल कैसा होता है मैं आपको बताता हूं। कुछ छः सात सीटें मैं आपको गिनवाता हूं जिसके वजह से भाजपा को फायदा हुआ। बिजनौर, भाजपा का उम्मीदवार समाजवादी पार्टी के सामने मात्र 1445 वोट से जीता। वहीं पर Owasi जी के मुस्लिम उम्मीदवार ने 2290 मत प्राप्त किए। यदि वो सब वहाँ नहीं होते चुनाव में तो ये सारा मतदान समाजवादी को जाता और ये बिजनौर की सीट समाजवादी को होती। फिर नुकुड़, वहाँ बीजेपी का उम्मीदवार मात्र 315 मतों से जीता और वहाँ Owasi के उम्मीदवार ने तीन हज़ार पाँच सौ तिरानवे वोट लिए। इससे आपको समझ में आ जाएगा कि नुकुड़ की सीट भी समाजवादी के हाथ से कैसी चली गई। कुर्सी 217 वोट से बीजेपी जीती है और Owasi वहां पे 8541 वोट लेके गए। आप समझ सकते हैं क्या हश्र हुआ होगा समाजवादी का कुर्सी में। औराई एक हज़ार छह सौ सैंतालीस से बीजेपी का विधानसभा का उम्मीदवार जीता, वहां Owasi जी के उम्मीदवार ने 2190 मत लिए। शाहगंज, यहाँ समाजवादी का उम्मीदवार आराम से जीत जाता, क्योंकि वहाँ बीजेपी का उम्मीदवार मात्र 719 वोट से जीता है, जबकि 8128 वोट Owasi के उम्मीदवार ले गए। मुरादनगर, यहाँ पे भी समाजवादी का उम्मीदवार बीजेपी के सामने सात सौ बयासी वोट से हारता है और वहाँ दो हज़ार दो सौ इकसठ वोट Owasi का उम्मीदवार ले जाते हैं। फिर आए सुल्तानपुर, यहाँ एक हज़ार नौ वोट बीजेपी को ज़्यादा मिले समाजवादी से और समाजवादी का उम्मीदवार हार गया, जबकि पाँच हज़ार दो सौ इक्यावन मुस्लिम मतदाताओं के वोट Owasi को मिले। एक साधा उदाहरण है कि इन सात सीटों पे कैसा Owasi जी की वजह से विधानसभा में बीजेपी को फायदा हुआ। तो Owasi जहां जहां जाएंगे फायदा बीजेपी को होगा, क्योंकि हिंदू पोलराइजेशन करने का प्रयास Owasi के भाषण से होता है। मुस्लिम Owasi के साथ नहीं देता, लेकिन कुछ जो उनके भाषण के चक्कर में आके उनका साथ दे देते हैं, उनके वजह से समाजवादी या बहुजन समाजवादी या कांग्रेस के उम्मीदवार हारते हैं। इन सात सीटों में क्या होगा या सात से ज़्यादा जैसे जैसे उम्मीदवार घोषित होंगे वैसे वैसे बीजेपी, ये कह, ये चर्चा बहुत जोरों पे है राजनीतिक सर्कल में कि बीजेपी और Owasi हैंड इन ग्लोव्स है, क्योंकि तमाम विपक्ष के नेताओं के खिलाफ, चाहे बीएसपी हो या शिवसेना हो, एनसीपी हो, टीडीपी हो, जो भी लोग हैं उनके खिलाफ लगातार सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी की प्रताड़ना चालू रहती है, इनकी रेड्स होती है, इनकी केसेस दर्ज होते हैं। Owasi के परिवार पे अभी एक भी केस दर्ज नहीं, जबकि हैदराबाद में वो क्या है ये किसी से छुपा नहीं। तो ये कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे की दोस्ती तो नहीं, ये चर्चा भी आम है। तो आज यदि एनडीए गठबंधन को ज़रूरत पड़ती है तो Owasi जी का वो साथ लेते हैं। मुझे लगता है कि कम से कम इन चार पांच सीटों पे इंडिया गठबंधन को पूरी ताकत के साथ उतरना होगा और मुस्लिम मतदाताओं को ये भी देखना होगा कि यदि वो किसी विशेष विचारधारा वाली पार्टी को हराना चाहते हैं तो फिर मात्र अपने बिरादरी की पार्टी समझ के ये जो लोग आते हैं, ना ये खुद जीतते हैं ना किसी और को जीतने देते हैं, ये जीत सुनिश्चित करते हैं उनकी जिनके खिलाफ लोग खासकर एक धर्म विशेष के लड़ने का प्रयास करते हैं। तो ये मुस्लिम मतदाताओं के लिए भी एक विश्लेषण है, ये हिंदुओं के लिए भी विश्लेषण है, क्योंकि Owasi जब बोलते हैं तो उनकी औकात ढाई परसेंट से ऊपर की नहीं है उत्तर प्रदेश में, लेकिन ललकारते तो पूरे हिंदुओं को है। किस लिए, क्यों, ये आज का विश्लेषण। तो आज इंडिया गठबंधन को यदि कोई हिट करता हुआ नजर आता है तो वो है Owasi, लेकिन खंदा Owasi जी का है, बंदूक भाजपा के। आज इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विश्लेषण के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा यूट्यूब चैनल News Launcher.